नमस्कार दोस्तों नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Raju SIR के नाम से इस यूट्यूब चैनल के अंदर। एमसीक्यू वीडियो की इस कड़ी के अंदर एक और नया एमसीक्यू वीडियो हम लेके आए हैं। वी ऑल नो कि 22 नवंबर जो है वो PGIMS ROHTAK का एग्ज़ाम है और उस एग्ज़ाम के सिलेबस के अकॉर्डिंग 45 SMART_MCQS का ये वीडियो लेक्चर मैं लेके आया हूँ, जिसको दो पार्ट के अंदर हम पढ़ेंगे। फर्स्ट वीडियो लेक्चर के अंदर 22 एमसीक्यूज है, सेकंड वीडियो लेक्चर के अंदर 23 एमसीक्यूज। इस तरीके से 45 SMART_MCQS है जो कि पीजीआई एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू में इंपॉर्टेंट है। तो आप वीडियो को पूरा सुने और अपने कंसेप्ट को बनाएँ। तो 45 एमसीक्यूज क्यों रखा हमने इसको? तो डिस्ट्रीब्यूशन जो क्वेश्चंस का रहेगा इस एग्जाम के अंदर, general awareness, reasoning, maths, science और इंग्लिश, हिंदी, इन सब के मिला के 12 क्वेश्चन आएँगे। 12 क्वेश्चन जो है इन सब्जेक्ट में से आएँगे। दूसरा कंप्यूटर के 10 क्वेश्चंस अकेले के रहेंगे, तो लगभग 22 क्वेश्चंस इस तरीके से हो जाते हैं। नर्सिंग सब्जेक्ट के 45 क्वेश्चंस आएँगे और नर्सिंग सब्जेक्ट के क्वेश्चन जो है वो 45 है, इसलिए हमने इसको 45 SMART_MCQS करके मैंने ये वीडियो लेक्चर बनाया है, जिसमें ऐसे 45 क्वेश्चंस मैं डिस्कस करने वाला हूँ जो एग्जाम में आने की संभावनाएँ बन रही है, ताकि हम जो है शायद उस एग्जाम में हमें वो फायदा दिला सके। एंड लास्ट है related to Haryana state, history, geography, current affairs, civil, environment, culture. Haryana state का आएगा 23 क्वेश्चंस के। तो अगर हम इनको ऐड करें तो टोटल 90 एमसीक्यूज यहाँ पे बनते हैं। 45 और 12 एंड 10 एंड 23, इनको मिला के वापस 45, तो टोटल 90 एमसीक्यूज मिलेंगे 90, 90 मिनट्स के अंदर। 90 मिनट्स के अंदर 90 एमसीक्यू जो है वहाँ पे सॉल्व करने हैं आपको। और 22 नवंबर को ये एग्जाम कैरिड आउट होना है। तो आप सभी को एग्जाम के लिए गुड लक और शुरू करते हैं हम 45 SMART_MCQS video lecture. First one, vitamin K at birth is administered to among newborn. Option है prevent excessive bleeding, increase immunity, prevent infection, correct malnutrition. तो देखिएगा पूछा क्या गया है यहाँ पे, ये पूछा गया है कि विटामिन के जो होता है वो एट बर्थ हम एडमिनिस्टर करते हैं न्यूबॉर्न के अंदर, उसका क्या कारण है, हम क्यों विटामिन के देना चाहते हैं। तो विटामिन के जो होता है वो इंजेक्टेबल फॉर्म के अंदर दिया जाता है। विटामिन के जो होता है उसका मेन फंक्शन क्या है, तो विटामिन के क्लोटिंग फैक्टर को एक्टिवेट करता है। विटामिन के क्या करता है, क्लोटिंग फैक्टर को एक्टिवेशन करता है। और कौन कौन से क्लोटिंग फैक्टर का, तो सेकंड, थर्ड, 9 और 10, ये चार ऐसे क्लोटिंग फैक्टर है जिनका एक्टिवेशन कराने का काम विटामिन के करता है। सेकंड क्लोटिंग फैक्टर है प्रोथ्रोम्बिन।
और प्रोथ्रोम्बिन जो होता है उसको थ्रोम्बिन में कन्वर्ट करने का काम, उसकी एक्टिव फॉर्म क्या होती है? थ्रोम्बिन। और हमने बोला विटामिन के एक्टिवेट करता है, तो सेकंड नंबर क्लोटिंग फैक्टर की इनएक्टिवेट फॉर्म तो है प्रोथ्रोम्बिन और एक्टिव फॉर्म है थ्रोम्बिन। तो प्रोथ्रोम्बिन को थ्रोम्बिन में कन्वर्ट करने में मदद करेगा विटामिन के। और ये थ्रोम्बिन जो होता है वो फिब्रिनोजन को फिब्रिन में कन्वर्ट करता है। फिब्रिनोजन जो रहता है उस फिब्रिनोजन को, फिब्रिनोजन फर्स्ट क्लोटिंग फैक्टर है और उसकी एक्टिव फॉर्म जो रहती है वो फिब्रिन रहती है। तो थ्रोम्बिन जो होता है वो फिब्रिनोजन को किसमें कन्वर्ट करता है? फिब्रिन के अंदर। और ये फिब्रिन जो होता है ये मैस बनाता है और ब्लीडिंग को प्रिवेंट करता है। तो अगर किसी इंडिविजुअल में ब्लीडिंग हो जाए तो ये पूरी मैकेनिज्म चलती है। अब अगर किसी आदमी को ब्लीडिंग हो रहा है और विटामिन के उसके अंदर नहीं है तो प्रोथ्रोम्बिन थ्रोम्बिन में कन्वर्ट नहीं होगा, थ्रोम्बिन फिब्रिनोजन को फिब्रिन में कन्वर्ट नहीं कर पाएगा और फिब्रिन नहीं बना तो मैस नहीं बनेगा तो ब्लीडिंग नहीं रुकेगा। इसका मतलब विटामिन के जो होता है वो ब्लीडिंग को प्रिवेंट करने में मदद करता है। विटामिन के का बेसिक रोल क्या है? It prevent excessive bleeding. तो यहाँ पे करेक्ट आंसर बिल्कुल सही है, ए बनेगा। इम्यूनिटी, इन्फेक्शन या माल न्यूट्रिशन से संबंधित विटामिन के का यहाँ रोल नहीं है। न्यूबॉर्न के अंदर ये ब्लीडिंग को प्रिवेंट करता है, जो कि one milligram intramuscular at birth हम लगाते हैं। अगर वो प्री टर्म बेबी है जिसका वजन 1500 ग्राम से कम है तो 0.5 मिलीग्राम लगाते हैं। बाकी टर्म बेबी के अंदर 1 मिलीग्राम इंट्रामस्कुलर लगाया जाता है। वास्टस लेटरलिस मसल साइट होती है न्यू बॉर्न बेबी में आईएम इंजेक्शन लगाने के लिए। तो ये कहानी रहती है विटामिन के की न्यू बॉर्न्स के अंदर। False fix belief is called delusion, illusion, hallucination और डीपर्सनलाइजेशन। देखिएगा false fix belief, false fix belief जो होता है ये एफ एफ बी जो होता है वो किससे संबंधित है, है ना। ये बेसिकली थॉट का डिसऑर्डर है। किसका डिसऑर्डर है? थॉट का। और थॉट के डिसऑर्डर इस इन ऑप्शन में एकमात्र है, वो है delusion. Delusion is the disorder of thought thinking, जिसमें जो पर्सन होता है उसके दिमाग के अंदर फिक्स बिलीव बन जाते हैं। फॉर एग्जाम्पल मेरे घर वाले मुझे मारना चाहते हैं, ये दिमाग के अंदर एक फिक्स बिलीव बन गया उस पर्सन के। हमें भी लगा कि भाई इसके घर वाले इसको मारना चाहते हैं, क्यों? हमने उससे पूछा तो उसने बोला मेरे नाम की बहुत सारी जायदाद है और वो जायदाद मेरे को मार के सारी जायदाद हड़पना चाहते हैं। तो ये बात में भी दम है, हो सकता है जायदाद के लिए कोई भी किसी को भी मार सकता है। तो हमने पता किया उसको कितनी जायदाद है, तो हमें पता चला कि उसके नाम एक भी जायदाद जो है, जायदाद का एक रुपया भी नहीं है। That means कि ये फॉल्स बात है कि उसके घर वाले उसको जायदाद के लिए मारना चाहते हैं, लेकिन उसके दिमाग में ये फॉल्स बिलीव फिक्स हो चुका है, तो इसको फिक्स फॉल्स बिलीव कहते हैं। ये थॉट का डिसऑर्डर है, डिल्यूजन इसको बोला जाता है। इल्यूजन जो होता है और हेलुसिनेशन जो होता है ये परसेप्शन के डिसऑर्डर है। ये दोनों के दोनों किसके हैं? परसेप्शन के डिसऑर्डर है, परसेप्शन के डिसऑर्डर है। हेलुसिनेशन जो होता है, हेलुसिनेशन ये फॉल्स परसेप्शन होता है।
है ना, फॉल्स परसेप्शन होता है। और इल्यूजन ऑब्जेक्ट के प्रेजेंस या एब्सेंस के साथ में हम इसको डिनोट्स करते हैं। बिना किसी ऑब्जेक्ट के प्रेजेंट होने के भी अगर कोई चीज इस तरह की लग रही है किसी इंडिविजुअल को तो उसको हेलुसिनेशन कहते हैं। जैसे कुछ लोगों को आवाजें सुनाई दे रही है लेकिन कोई आवाज हो ही नहीं रही है, या कुछ दिखाई दे रहा है, भूत दिख रहा है लेकिन वास्तव में कोई है ही नहीं कोई चीज, तो इसको तो हेलुसिनेशन कहते हैं ना, कि बिना किसी ऑब्जेक्ट की ऑब्जेक्ट की एब्सेंस के अंदर जो है गलत चीज परसीव होना हेलुसिनेशन कहलाता है। इल्यूजन जो होता है इसके अंदर ऑब्जेक्ट तो प्रेजेंट होता है, है ना, लेकिन उसको मिस इंटरप्रिटेट कर लेता है। तो फॉल्स परसेप्शन तो हेलुसिनेशन है और मिसपरसेप्शन इल्यूजन है। मिसपरसेप्शन कैसे कि मान लो कोई रस्सी पड़ी हुई है और उसको वो इंडिविजुअल समझ लेता है, सांप समझ लेता है, तो ये ऑब्जेक्ट तो प्रेजेंट है लेकिन उस ऑब्जेक्ट को क्या कर दिया, मिस इंटरप्रिटेट कर दिया, इसको इल्यूजन कहते हैं। लेकिन फॉल्स परसेप्शन करते हैं उसको हेलुसिनेशन कहते हैं। और डीपर्सनलाइजेशन का मतलब होता है आदमी की पर्सनैलिटी जो होती है उससे हट जाना, उसका डीपर्सनलाइजेशन कहलाता है। तो ये दो चीजें यहाँ पे इंपॉर्टेंट है, इल्यूजन, हेलुसिनेशन, इल्यूजन। और जो फिक्स फॉल्स बिलीव है वो क्या है, डिल्यूजन। तो ए यहाँ पे करेक्ट आंसर बनेगा। Which gas is used for pneumoperitoneum in case of laparoscopy? Laparoscopic surgery जब करते हैं तो पेरिटोनियम के अंदर हवा भरने के लिए, न्यूमो वर्ड जो है उस, उसका संबंध हवा से है, तो लेप्रोस्कोपी के दौरान पेरिटोनियम के अंदर हवा भरने के लिए कौन सी गैस काम में लेते हैं? बहुत बढ़िया नाम है उस गैस का CO2, carbon dioxide. CO2 gas जो होती है वो ऑर्गन को सेपरेट करती है ताकि आराम से हम लेप्रोस्कोपिक सर्जरी और इंटेस्टाइन के ऑर्गन की सर्जरी को कैरिड आउट कर सके। तो CO2 correct answer यहाँ पे ए, CO2 use की जाती है, न्यूमोपेरिटोनियम यूज होता है लेप्रोस्कोपी के दौरान। Which of the following drug are to be prescribed in first trimester of pregnancy? Pregnancy के पहले ट्राइमेस्टर के अंदर कौन सी दवाई प्रिस्क्राइब की जाती है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Folic acid, iron, both, none. कुछ लोगों ने जल्दबाजी में फोलिक एसिड पे जोर दिया है, पर थोड़ा ध्यान से पढ़ना होता है ऐसे सवालों को, जल्दबाजी नहीं दिखाना। देखिएगा क्वेश्चन इजी आएंगे, इसी तरीके के आएंगे, लेकिन जल्दबाजी आपको नहीं दिखानी है। फोलिक एसिड और iron, IFA, iron folic acid, ये फर्स्ट ट्राइमेस्टर के अंदर प्रेगनेंसी में दिया जाता है। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर बनेगा both, that is C, IFA, iron और फोलिक एसिड, है ना। न्यूरल ट्यूब डिफेक्ट को प्रिवेंट करता है folic acid, NTDs, neural tube defect बच्चे में नहीं हो, इसको प्रिवेंट करता है। कंजेनाइटल एनोमली है न्यूरल ट्यूब डिफेक्ट, जिसमें वर्टिब्रल कॉलम जो होता है उसका फ्यूजन नहीं हो पाता है और उसको होने से प्रिवेंट करता है फोलिक एसिड। साथ में आयरन देते हैं, जो कि फोलिक एसिड जो होता है वो आयरन के एब्जॉर्प्शन में मदद करेगा और फिजियोलॉजिकल जो एनीमिया है उसको प्रिवेंट करेगा। तो दोनों ही यहाँ पे दिया जाता है, फोलिक एसिड और आयरन।
The most commonly involve cranial nerve in diabetes is, कौन सी क्रेनियल नर्व डायबिटीज में इन्वॉल्व होती है? Third, second, fifth and sixth. बहुत अच्छे, वेरी गुड, बहुत ही शानदार, बिल्कुल करेक्ट आंसर दिया आप लोगों ने। Third is the cranial nerve, oculomotor इसका नाम है। क्या नाम है? ओक्यूलोमोटार। मोटर नर्व है, आई बॉल के मूवमेंट के लिए रेस्पॉन्सिबल है, है ना। आई बॉल और eye muscle, ocular muscle, eye muscle जो होती है ओक्यूलर मसल होती है, उसके मूवमेंट के लिए और आई बॉल के मूवमेंट के लिए जिम्मेदार होती है oculomotor nerve. Completely motor nerve है थर्ड क्रेनियल नर्व और रेस्पॉन्सिबल है आई के मूवमेंट के लिए। In diabetes mellitus peripheral neuropathy होती है और न्यूरोपैथी में नर्व डैमेज होती है, तो थर्ड क्रेनियल नर्व जो होती है वो डैमेज होती है और उसकी वजह से ओक्यूलोमोटार नर्व जो है वो कॉमनली इन्वॉल्व होती है डायबिटीज के पेशेंट के अंदर। तो ए यहाँ पे correct answer. Second is the optic, fifth is the trigeminal and six is the abducent. ये नर्व जो होती है वो कॉमनली इन्वॉल्व नहीं होती है डायबिटीज के अंदर, तो ए यहाँ पे करेक्ट आंसर बनेगा, third cranial nerve. In case of hypothyroidism which of the following is increase? Hypothyroidism के अंदर क्या चीज इंक्रीज हो जाता है? ऑप्शन है T three, T four, T S H, all of the above. Hypothyroidism, hypo मतलब लेस, थायराइड हार्मोन की कमी, थायराइडिज्म का मतलब होता है लेस हो गया बॉडी के अंदर, और क्या लेस हो गया? Thyroid hormone. Thyroid hormone body में कम हो जाना मतलब टी थ्री और टी फोर की कमी हो जाना। तो हाइपोथायरॉयडिज्म के अंदर टी थ्री और टी फोर कम हो जाता है। यह हार्मोन जो होते हैं वो थायराइड ग्लैंड के द्वारा बनते हैं। टी थ्री और T four hormone thyroid gland बनाती है आयोडीन की प्रेजेंस के अंदर। तो इनकी बॉडी में जब कमी होती है तो जब मैसेज पिट्यूटरी को जाता है तो वो एक हार्मोन बनाती है टी एस एच, ये ज्यादा बनाती है। क्यों? क्योंकि वो सोचती है कि शायद टी एस एच स्टिमुलेट नहीं कर रहा है थायराइड ग्लैंड को, इसलिए टी थ्री टी फोर नहीं बन रहे। तो टी एस एच तो होता है ज्यादा और टी थ्री टी फोर कम हो जाता है, ये हाइपोथायरॉयडिज्म में देखने को मिलता है। सवाल ने पूछा है क्या बढ़ जाता है, तो जवाब है टी एस एच। तो यहाँ पे तो करेक्ट आंसर बनेगा सी, है ना। टी एस एच जो होता है वो हाइपोथायरॉयडिज्म वाली कंडीशन में इंक्रीज होता है, टी थ्री और टी फोर की वहां पे डेफिशिएंसी देखने को मिलती है। ऑल ऑफ the above यहाँ पे खोटा जवाब है, तो करेक्ट आंसर बनेगा सी। नॉर्मल वैल्यू पूछी है सीरम यूरिया, दो टेस्ट होते हैं रीनल फंक्शन टेस्ट के अंदर, one is urea and second one is creatinine, one is urea and second one is creatinine. The normal value of urea is 30 to 45 mg per dl and the normal value of creatinine is 0.9 mg per dl. Here is two value for renal function test. Renal fun-, renal is, uh, kidney is an important organ for filtration.
More blood, total the number total cardiac output 5 liter and 1 liter is received only by kidney, which help in the filtration of waste product from the body. So there is two important waste product, one is urea and second one is creatinine. The normal value in the blood is urea 30 to 45 mg per dl and creatinine is 0.9 mg per dl. So four option is there, 15 to 40, 30 to 45, 35 to 50 and 40 to 60, and the correct answer is B. Yes, absolutely, B is the correct one. 30 to 45 mg per dl is the normal serum urea level in the human blood. SLE is an example of, what is SLE? What is SLE? SLE is the systemic lupus erythematosus. Systemic lupus erythematosus. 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 The classical and cardinal sign of systemic lupus erythematosus is butterfly facial rash. Butterfly facial rash is the cardinal sign for systemic lupus erythematosus. It's an autoimmune disease. कैसा डिजीज है, कैसा बीमारी है SLE? Autoimmune disease. What is autoimmune? अपनी बॉडी की एंटीबॉडी अपनी बॉडी की नॉर्मल सेल को डिस्ट्रॉय करने लगती है, और जो सेल एसएलई के अंदर डिस्ट्रॉय होएगा वो स्किन की सेल है, मिलेनो मिलेनिन और मिलेनोसाइट्स। मिलेनोसाइट सेल जो होती है स्किन की सेल है, और उसका डिस्ट्रक्शन होगा, टिश्यूज का डिस्ट्रक्शन होगा, और बेसिकली कनेक्टिव टिश्यू का डिस्ट्रक्शन होता है सिस्टमिक ल्यूपस एरिथमेटोसस में। सबसे पहले स्किन अफेक्ट होती है, एरिथमा बनता है, स्किन के ऊपर क्या बन जाता है, एरिथमा। बटरफ्लाई फेशियल रैश इसका कार्डिनल साइन है। मरीज का कंप्लेन फीवर के साथ में, फीवर के साथ में मेलेस और जॉइंट पेन का वहां पे रहता है। हम सिस्टमिक एग्जामिनेशन के अंदर बटरफ्लाई फेशियल रैश करते हैं, बाकी मल्टीपल ऑर्गन इन्वॉल्व होते हैं, और ये पूरा प्रोसेस जो चलता है वो ऑटो इम्यून डिजीज है। ड्रग ऑफ चॉइस जो होता है वो स्टीरॉइड रहता है। एसएलई का ड्रग ऑफ चॉइस टैबलेट जो देते हैं अपन वो स्टीरॉइड देते हैं। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर बनेगा बी। सिंपल सवाल था कि एसएलई क्या होती है, तो जवाब इसका था ऑटो इम्यून डिजीज। पूछा गया ड्रग कौन सी दिया जाएगा डायरिया के दौरान। चार ऑप्शन है आपके पास में, कोट्रीमोक्साजोल, जिंक, नेलिडिक्सिक एसिड और cefixime. Which drug is use during the case of diarrhoea? Yes, बहुत अच्छे, B is the correct one, zinc. हम पढ़ते हैं तीन महीने से लेके तीन महीने से लेके छह महीने के बच्चे के अंदर टेन मिलीग्राम पर डे के हिसाब से फॉर फोर्टीन डेज जिंक सप्लीमेंटेशन दिया जाता है। एज ग्रुप क्या है, three month to six month. छह महीने से बड़े बच्चे में after the age of six month twenty milligram per day के हिसाब से जिंक सप्लीमेंट देना होता है डायरिया की कंडीशन के अंदर। और ये टोटल डोज जो रहती है वो फोर्टीन डेज के लिए रहती है, चौदह दिन के लिए तीन से छह महीने के बच्चे में 10 मिलीग्राम पर डे और छह महीने से बड़े बच्चे के अंदर 20 मिलीग्राम पर डे के हिसाब से जिंक सप्लीमेंट दिया जाता है। डायरिया के केस के अंदर ओआरएस के साथ में, ओरल रिहाइड्रेशन सॉल्यूशन के साथ में जिंक सप्लीमेंटेशन देने से डायरिया को इफेक्टिवली ट्रीट करके बच्चे को डिहाइड्रेशन प्रिवेंट किया जा सकता है। डिहाइड्रेशन एक डेंजर कंडीशन है, जानलेवा कंडीशन है, डेथ का कारण बनती है डायरिया वाले बच्चे के अंदर। तो अगर हम बच्चे को इस तरीके का कॉम्प्लिकेशन नहीं होने देना चाहते हैं तो हमें ओआरएस के साथ में जिंक सप्लीमेंटेशन देना होता है। सवाल ने पूछा है कौन सी दवाई देते हैं तो जवाब बनेगा बी। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर है बी। ओरल रिहाइड्रेशन सॉल्यूशन जो होता है उसके अंदर उसको एक लीटर पानी के अंदर मिक्स करके और उसकी भी अमाउंट एज के अकॉर्डिंग अलग अलग रहता है, जो एक वीडियो लेक्चर के अंदर मैंने कंप्लीटली एक्सप्लेन किया, आप जरूर देखें ओआरएस का वीडियो, उसका कंपोजिशन, वहाँ से भी काफी क्वेश्चन बनने की संभावना रहती है। यहाँ पे जवाब बनेगा जिंक, जिसकी डोज इंपॉर्टेंट है, three to six month ten M G, more than six month twenty M G per day और ऑल ट्रीटमेंट फॉर फोर्टीन डेज, सारी चीज फोर्टीन डेज के लिए देना है। नेक्स्ट है after giving BCG vaccination scar gets formed in. BCG at birth दिया जाने वाला ट्यूबरक्लोसिस से बचने में मदद करता है, न्यू बॉर्न बेबी को लगाया जाता है, अपर आर्म के अंदर लगता है, लेफ्ट आर्म प्रीफर करते हैं बीसीजी वैक्सीन के लिए। बैसिलस कालमिट गाउरिन इसका फुल फॉर्म रहता है और लिक्विड फॉर्म के अंदर ये वैक्सीन अवेलेबल होता है, लाइव एटेन्यूटेड वैक्सीन होता है बीसीजी, सबसे स्टेबल फ्रीज डेराइड वैक्सीन माना जाता है बीसीजी को। वैक्सीन जो होता है वो माइकोबैक्टीरियम बोवाइन के से जो है प्रिपेयर किया गया था और बीसीजी की वैक्सीन की डोज जो होती है वो सब एज ग्रुप के लिए पॉइंट वन एम एल होती है, लेकिन at birth point zero five M L रहती है। छब्बीस गोज के नीडल से ट्यूबरकुलिन सीरिन से ये वैक्सीन इंट्राडर्मली लगाया जाता है। बीसीजी वैक्सीन लगाने के बाद में जिस साइड पे हमने लगाया, एंड साइड क्या रहती है, लेफ्ट अपर आर्म, जिस साइड पे हमने लगाया उस साइड के ऊपर इंड्यूरेशन बनेगा और वहां पे स्कार बनेगा। तो उसका जो प्रोसेस पूछा हुआ है कि जो स्कार बनता है वो कितने दिन में बनता है, जवाब है तीन दिन, दो सप्ताह, एक महीना या दो महीने लग जाते हैं। तो देखिएगा वैक्सीन लगने के दो से तीन महीने, दो से तीन वीक के अंदर, दो से तीन सप्ताह के अंदर, वैक्सीन लगने के दो से तीन सप्ताह के अंदर सबसे पहले वहां पे पेप्यूल बनेगा। और पेप्यूल क्या है, पेप्यूल जो होता है वो एक सेंटीमीटर से बड़े डायामीटर का एलिवेटेड लीजन अगर कोई स्किन के ऊपर बनता है उसको पेप्यूल के नाम से जानते हैं। दो से तीन सप्ताह में पेप्यूल बनेगा। पांच सप्ताह से लेके from five weeks fifth week चार से आठ डायामीटर का ये पेप्यूल बन जाएगा। पांच वीक तक जाते जाते चार से आठ एम एम डायामीटर का ये पेप्यूल बन जाएगा।
छह से आठ सप्ताह में, सिक्स टू एट वीक वाली एज के अंदर ये जो पेप्यू बना है ये ब्रेक होएगा, टूटेगा और एक सेलो अल्सर बनेगा। वहां पे क्या बन जाएगा? अल्सर बन जाएगा छह से आठ सप्ताह के अंदर। और छह से बारह week, six to twelve week, on and about eight to twelve week हम कह सकते हैं, इस टाइम के दौरान वहां पे एक परमानेंट स्कार बन जाएगा। आठ, चार से आठ एम एम के डायमीटर का एक परमानेंट स्कार बन जाएगा। सवाल ने पूछा है स्कार कब बनता है, जवाब है छह से बारह वीक। छह वीक का मतलब होता है डेढ़ महीना, तो तीन दिन, दो सप्ताह या एक महीना तो जवाब बन ही नहीं सकता क्योंकि मिनिमम टाइम पीरियड ही डेढ़ महीना है यहाँ पे। तो स्कार बनने में ऑन एंड एवरेज टाइम लगता है दो महीना। डी यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट आंसर है। बीसीजी वैक्सीन में स्कार फॉर्म होने में कितना टाइम लगता है? जवाब है two months. Most common CHD is, बहुत इजी क्वेश्चन है। CHD is the congenital heart disease and सबसे कॉमन सीएचडी कौन सा रहता है? बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, maximum people are correct. It's, it's B, that is VSD, ventricular septal defect. VSD is the most common CHD. जितनी भी कंजेनाइटल हार्ट डिजीज होती है उसका पच्चीस परसेंट जो होता है वो वेंट्रिकुलर सेप्टल डिफेक्ट होता है। तो वीएसडी सबसे बड़ा नाम है कंजेनाइटल हार्ट डिजीज के अंदर। वेंट्रिकुलर सेप्टल डिफेक्ट, दो वेंट्रिकल के सेप्टम में डिफेक्ट रह जाता है, एसाइनोटिक कंजेनाइटल हार्ट डिजीज माना जाता है वीएसडी को। वीएसडी के बाद में मोस्ट कॉमन सीएसडी होता है एएसडी, एट्रियल सेप्टल डिफेक्ट। इसके बाद में पीडीए का नंबर आता है और ये तीनों की तीनों एसाइनोटिक हार्ट डिजीज है। साइनोटिक हार्ट डिजीज के अंदर मोस्ट कॉमन रहता है टॉप, जिसके चांसेज होते हैं लगभग ग्यारह परसेंट। तो यहाँ पे तो हमें पूछा है कि वीएसडी कौन सा होता है, सीएसडी मोस्ट कॉमन वो है वीएसडी पच्चीस परसेंट। तो करेक्ट आंसर क्या बनेगा? B, that is ventricular septal defect. The disease that is also known as hydrophobia, कौन सी बीमारी जो है उसको हाइड्रोफोबिया के नाम से जाना जाता है? इस क्वेश्चन बहुत इजी क्वेश्चन है, बहुत ही शानदार तरीके से आप लोगों ने हैंडल किया है। डेंगू, रेबीज, प्लेग और measles, the correct answer is rabies. Yes, rabies is also known as hydrophobia. Hydrophobia is a pathognomonic of rabies, है ना। एरोफोबिया भी कंसिडर्ड करते हैं। रेबीज जो होता है, यहाँ तो करेक्ट आंसर बनेगा बी। रेबीज जो होता है उसकी सबसे इंपॉर्टेंट पैथोगनिक जो रहती है वो है नेग्री बॉडीज। सवाल पूछा हुआ है कई बार, नेग्री बॉडीज जो है वो किस में बनते हैं? जवाब है रेबीज के अंदर बनते हैं नेग्री बॉडीज। रेबीज जो होता है उसमें डॉग इंपॉर्टेंट सोर्स है, डॉग बाइट की वजह से रेबीज होता है ह्यूमन बीइंग के अंदर। एनिमल बाइट कोई भी हो सकता है, डॉग कॉमनली रहता है, इसके अलावा कैट हो सकती है, मंकी हो सकता है, काऊ हो सकती है, गोट हो सकती है, सिप हो सकती है, बफेलो हॉर्स, सारे हो सकते हैं। हालांकि रैट बाइट, चूहे के काटने से या ह्यूमन बाइट, इंसान के काटने से रेबीज नहीं होता है। तो रैट बाइट और ह्यूमन बाइट को छोड़ के बाकी किसी भी एनिमल बाइट की वजह से रेबीज हो सकता है। रेबीज जो होता है, जब बाइट होता है तो उस बाइट वाले जगह पे वुंड बनता है, उस वुंड को फ्लश करना चाहिए प्लेंटी ऑफ फ्लूइड और रनिंग वाटर के अंदर सोप के साथ में पांच से दस मिनट तक।
उसके बाद में सूचरिंग जो है वो रिकमेंडेड नहीं करते हैं रेबीज के अंदर, वुंड के साइड पे सूचरिंग नहीं करना होता है। और उस डॉग को जिसने बाइट किया उसको टेन डेज के लिए ऑब्जर्व किया जाता है। और post exposure prophylactic vaccination regimen चलता है रेबीज के अंदर, जिसकी डोज जीरो थ्री सेवन, फोर्टीन और ट्वेंटी एट डेज रहती है, सब क्यूटेनियस इसको लगाया जाता है। इजी क्वेश्चन था, हाइड्रोफोबिया किसका दूसरा नाम है, जवाब भी इजी है, रेबीज इसका जवाब है। डेंगू फीवर को बोन ब्रेक फीवर के नाम से जानते हैं। प्लेग जो होता है वो रेट बाइट की वजह से होता है। और मीजल्स जो बीमारी रहती है रूबियोला, इसका पॉजिटिव ऑर्गेनिज्म है, वायरल डिजीज है, कॉप्लिक स्पॉट बनता है ओरल एरिया के अंदर, उसको मीजल्स बोलते हैं। यहाँ पे जवाब रहेगा B, that is rabies. Korsakoff syndrome important है। Korsakoff syndrome occur due to the intake of, Korsakoff syndrome बीमारी जो होती है ये डिमेंशिया वाली कंडीशन है, ब्रेन के अंदर डीजनरेशन की वजह से होता है। और इसका मोस्ट कॉमन कारण कैनाबीज that is bhang, opium, alcohol और एम्पेटामाइंस। तो करेक्ट आंसर बनेगा क्रॉनिक अल्कोहलिज्म। जो आदमी लगातार शराब का सेवन करता है उसके दिमाग के अंदर न्यूरॉन का डीजनरेशन होता है और उस डीजनरेशन की वजह से उसमें डिमेंशिया की कंडीशन होती है। बीमारी का नाम है कोरास्कोप सिंड्रोम। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर बनेगा सी, क्रॉनिक अल्कोहलिज्म मरीज में थायामिन की डेफिशिएंसी की वजह से। Thiamine is an important vitamin that is known as vitamin B one, और उसकी डेफिशिएंसी की वजह से कोरास्कोप सिंड्रोम होता है। बच्चों में थायामिन की डेफिशिएंसी की वजह से बेरी बेरी होता है। One is wet and one is dry. Wet beri beri के अंदर कार्डियोवैस्कुलर सिम्टम आते हैं और ड्राई बेरी बेरी के अंदर न्यूरोलॉजिकल सिम्टम वहां देखने को मिलते हैं। सो, यहाँ पे करेक्ट आंसर बनेगा chronic alcohol, C is the correct one. What is pulse deficit? Pulse deficit क्या होता है? पल्स डेफिसिट का मतलब difference between pulse and blood pressure और difference between radial pulse and apical pulse, difference between radial and carotid, none of the above. So the pulse deficit is a difference between radial pulse and carotid pulse, apical pulse, sorry, radial pulse and apical pulse, इनके बीच के डिफरेंस को क्या बोला जाता है? पल्स डेफिसिट। बी बिल्कुल करेक्ट आंसर है। रेडियल और एपाइकल के बीच के डिफरेंस को पल्स डेफिसिट के नाम से जाना जाता है। एक वर्ड है pulse pressure, systolic blood pressure और डायस्टोलिक ब्लड प्रेशर के बीच के डिफरेंस को पल्स प्रेशर के नाम से जानते हैं। और पल्स डेफिसिट है रेडियल और एपाइकल पल्स का difference. Which of the following is used to assess the level of consciousness? Level of consciousness को असेस करने के लिए क्या यूज करते हैं? ऑप्शन है Apgar score, Braden scale, GCS और Snellen chart. Level of consciousness LOC neurological element वाली कंडीशन के अंदर अफेक्ट होता है। अपगार स्कोरिंग जो है वो किया जाता है न्यू बॉर्न के अंदर असेसमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू में। और कैसा असेसमेंट होता है ये? क्वांटिटेटिव असेसमेंट है ना, ये न्यूमेरिकल असेसमेंट है, दस में से नंबरिंग दिया जाता है। अपीयरेंस, पल्स, ग्रीमेस, एक्टिविटी और रेस्पिरेशन, ये अपगार स्कोरिंग का हिस्सा है। न्यू बॉर्न के पॉइंट ऑफ व्यू में ये है, इसका संबंध लेवल ऑफ कॉन्शियसनेस से नहीं है। ब्रेडन स्केल जो होती है वो बेड सोर से संबंधित रहती है। बेड सोर की रिस्क को असेस करने में जो स्केल काम में ली जाती है उसको ब्रेडन स्केल कहते हैं। तो ए और बी जवाब नहीं बन सकता और डी स्नेलन चार्ट का संबंध लेवल ऑफ कॉन्शियसनेस से नहीं होता है, इसका संबंध जो है वो विजन से रहता है।
सो यहाँ पे करेक्ट आंसर बनेगा C, that is Glasgow coma scale. Glasgow coma scale जिसमें मिनिमम मार्किंग हमेशा थ्री रहेगी और मैक्सिमम मार्किंग जो है वो यहाँ पे फिफ्टीन है। मिनिमम थ्री होती है, तीन कंपोनेंट होते हैं, ईवीएम इसको लिखते हैं, आई रेस्पॉन्स, वर्बल रेस्पॉन्स और मोटर रेस्पॉन्स, ईवीएम। और लेवल ऑफ कॉन्शियसनेस का पता लगाते हैं, आठ और उससे कम अगर मार्क्स आते हैं तो कंडीशन कोमा की कहलाती है। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर बनेगा C, Glasgow coma scale. Sensitivity and reaction is tested by administering the drug. Sensitivity reaction, इसको हम एएसटी बोलते हैं। आफ्टर सेंसिटिविटी टेस्ट हमेशा किया जाता है। दवाई को किस रूट से देखते हैं, इंट्राडर्मल, इंट्रामस्कुलर, सबक्यूटेनस और इंट्रावीनस। बहुत अच्छे, वेरी गुड। इंट्राडर्मल बिल्कुल करेक्ट आंसर है। ID is the route, intradermal route रहता है सेंसिटिविटी टेस्ट करने के लिए। इंट्राडर्मली स्किन के डर्मिस और एपिडर्मिस के बीच में ड्रग एडमिनिस्टर किया जाता है और ए यहाँ पे करेक्ट आंसर बनेगा। और इससे हम एएसटी करते हैं किसी ड्रग का, उस ड्रग की सेंसिटिविटी पता करने के लिए बॉडी के अंदर। Stockings are use after a surgical procedure to, stockings काम में लिए जाते हैं सर्जिकल प्रोसीजर के बाद में, क्यों, क्या रोल है सर्जिकल प्रोसीजर के बाद में स्टॉकिंग्स करने का, स्टॉकिंग्स पहनाने का? वेरिकोज वेन को प्रिवेंट करना, मस्कुलर एट्रोफी को प्रिवेंट करना, जॉइंट की मोबिलिटी को एंश्योर करके उसके कॉन्ट्रैक्चर बनने को प्रिवेंट करना और वीनस रिटर्न को हार्ट की तरफ प्रमोट करना। देखिएगा आफ्टर सर्जिकल प्रोसीजर पेशेंट जो होता है वो बेड रिडन रहता है। सर्जिकल प्रोसीजर के बाद में पेशेंट बेड रिडन रहता है, उसकी मस्कुलर मोबिलिटी नहीं होती है, काफ मसल के मूवमेंट नहीं होते हैं, तो जो है ब्लड की पंपिंग टुवार्ड्स दी हार्ट कम रहती है। जब ब्लड की पंपिंग टुवार्ड्स दी हार्ट कम रहेगी तो पेडल एडिमा ज्यादा होएगा। इस प्रोसेस को प्रिवेंट करने के लिए हम पेशेंट को स्टॉकिंग्स पहनाते हैं ताकि वो वीनस रिटर्न को प्रमोट करे हार्ट की तरफ। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर बनेगा D, it promote venous return towards the heart. Venous return heart की तरफ प्रमोट करने में मदद करेगा सर्जरी के बाद में स्टॉकिंग्स। बाकी स्टॉकिंग्स वेरिकोज वेन में भी यूज लेते हैं, मसल एट्रोफी में भी लेते हैं, लेकिन सवाल ने जो पूछा है कि आफ्टर सर्जिकल प्रोसीजर क्या यूज है, तब जवाब बनेगा to promote venous return to the heart. Which of the following are component of paradigm of nursing? Paradigm of nursing के कंपोनेंट कौन से रहेंगे? Person health environment theory, health theory concept environment, nurse physician, health patient need, the person health environment and nursing. बिल्कुल बहुत अच्छे, डी बिल्कुल करेक्ट आंसर है। पर्सन हेल्थ एनवायरमेंट और नर्सिंग, ये चार कंपोनेंट रहते हैं meta paradigm of nursing. D यहाँ पे करेक्ट आंसर बनेगा, person health environment and nursing.
The following are symptom of anxiety. Anxiety के सिम्टम है, एक को छोड़ के, एक्सेप्ट का क्वेश्चन है। Palpitation, gastric discomfort, bradycardia, frequency of micturition. जब भी बॉडी में एंजाइटी होती है पाल्पिटेशन होएगा। पाल्पिटेशन का मतलब होता है इंडिविजुअल के द्वारा खुद की हार्ट रेट को फील करना पाल्पिटेशन कहलाता है। गैस्ट्रिक डिस्कम्फर्ट रहता है, नोजिया, वॉमिटिंग, एपिगैस्ट्रिक डिस्कम्फर्ट रहता है ड्यू टू द एंजाइटी। और फ्रीक्वेंसी होती है बोल और ब्लैडर की एंजाइटी के समय। तो ए, बी और डी तीनों ही साइन है एंजाइटी के। एंजाइटी के दौरान टेकीकार्डिया होता है, इसलिए ब्रेडिकार्डिया यहाँ पे खोटा जवाब है। ब्रेडिकार्डिया एंजाइटी में नहीं होता है, एंजाइटी के दौरान क्या होता है, टेकीकार्डिया। तो सी यहाँ पे करेक्ट आंसर बनेगा, एक्सेप्ट का क्वेश्चन था इसलिए जवाब बनेगा C, bradycardia. Polygamy is, polygamy क्या होता है? सिंपल वर्ड है सोशियोलॉजी से, having one wife at time, having more than one wife at a time, keeping second wife after divorcing the first one, having two husband at a time. तो पॉलीगैमी का मतलब होता है poly word for multi, gamy word related to the female, so there is having more than one wife at a time. B यहाँ पे करेक्ट आंसर बनेगा पॉलीगैमी। बी यहाँ पे करेक्ट आंसर है, more than one wife at a time is known as polygamy. Magnesium sulphate, magnesium sulphate is also known as, magnesium sulphate का दूसरा नाम क्या है ये पूछा है। ऑप्शन है Epsom salt, plaster of Paris, black powder, iodised salt. तो मैग्नीशियम सल्फेट MgSO4 का दूसरा केमिकल नेम है एप्सम साल्ट। ए यहाँ पे करेक्ट आंसर रहेगा। मैगसल्फ MgSO4 का दूसरा नाम है Epsom salt. What is the correct formula for converting Fahrenheit into the centigrade? Fahrenheit को सेंटीग्रेड के अंदर कन्वर्ट करने का सबसे करेक्ट फॉर्मूला कौन सा है? C into nine upon five plus thirty two, F plus thirty two into five upon nine, F minus thirty two into five upon nine, F minus thirty two into nine upon five. तो देखिएगा, जब फ़ारेनहाइट को सेंटीग्रेड में कन्वर्ट करना है तो सेंटीग्रेड में तो कन्वर्ट करना है किसको, फ़ारेनहाइट को। तो जो फ़ारेनहाइट की नंबर है उसमें से 32 पहले क्या कर दो माइनस, और फिर उसको मल्टीप्लाई कर दो फाइव अपॉन नाइन से। किससे कर दो, फाइव अपॉन नाइन से, उसको मल्टीप्लाई कर दो फाइव अपॉन नाइन से। तो फ़ारेनहाइट में से 32 माइनस कर दो और उसको मल्टीप्लाई कर दो फाइव अपॉन नाइन से, तो आ जाएगा सेंटीग्रेड वैल्यू। तो सी यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट आंसर है, F minus thirty two into five upon nine, C correct answer है। और अगर अपने को बोलते कि सेंटीग्रेड को फ़ारेनहाइट में कन्वर्ट करो तो सेंटीग्रेड को मल्टीप्लाई कर दो, सेंटीग्रेड को मल्टीप्लाई कर दो नाइन अपॉन फाइव से, नाइन अपॉन फाइव और फिर उसके अंदर ऐड कर दो थर्टी टू तो आपका फ़ारेनहाइट वैल्यू आ जाएगा। तो ये अलग अलग स्कोरिंग सिस्टम रहता है, फॉर्मूलेज रहते हैं जो यहाँ पे पूछा हुआ क्वेश्चन है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट एमसीक्यू 45 SMART_MCQS के अंदर 22 एमसीक्यू आज के वीडियो लेक्चर में हमने पढ़े, बाकी वाले कल हम पढ़ेंगे। मिलते हैं दोबारा नए लेक्चर के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।